नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे channel Dr. Tathed's Homeopathy में स्वागत है। मैं डॉक्टर नेहा और आज का हमारा विषय है Pre-Menstrual Syndrome, PMS जिसे शॉर्टकट में कहते हैं। अब इस वीडियो में हम जानेंगे कि PMS क्या होता है, PMS के लक्षण क्या होते हैं, PMS में क्या-क्या समस्याएँ महिलाओं को झेलनी पड़ती है और सबसे इम्पॉर्टेंट इस विषय के ऊपर चर्चा करने की ज़रूरत क्यों है। एंड लास्ट में हम जानेंगे कि होम्योपैथी इसमें आपकी कैसी मदद कर सकती है। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। बहुत सी महिलाओं को माहवारी मतलब पीरियड्स आने के 7 से 14 दिन के पहले में बहुत सारे सिम्टम्स आना शुरू हो जाते हैं। ये शारीरिक और मानसिक दोनों तरीके के होते हैं। अभी क्यों होते हैं, ये लक्षण आते क्यों है, ना वो खुद समझ पाती है बहुत बार, ना आजू-बाजू के लोग समझ पाते हैं। तो इस टाइम पे है ना, जब पीरियड ख़त्म होता है उसके साथ इसके 14 दिन के बाद ओव्यूलेशन होता है, मतलब ओवरीज में से एग्स जो होते हैं वो रिलीज़ होते हैं और इस यही वो वक्त होता है जब शरीर में हार्मोन्स बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस, बहुत ज़्यादा बदलाव होते हैं, ऊपर नीचे होते रहते हैं। और जब ये हार्मोन्स में बदलाव आता है इसी की वजह से सारे लक्षण जो होते हैं वो शारीरिक और मानसिक आने लगते हैं। अब बहुत सारी महिलाएँ होती हैं जिनमें कुछ लक्षण नहीं होते हैं, उनके पीरियड्स, उनकी माहवारी एकदम नॉर्मल होती है, वो अपना रूटीन काम बहुत अच्छे से कर सकती है, उन्हें कोई तकलीफ नहीं होती है। लेकिन एक कुछ प्रतिशत महिलाएँ होती है जिन्हें इस दौरान, अ, पीरियड्स के दौरान भी और पीरियड्स के, अ, 7 या 14 दिन के बाद ये तकलीफ है, कुछ सिम्टम्स होते हैं शारीरिक और मानसिक तौर पे ये दिखने ल-, लगते हैं। अब जब ये तीव्र सौम्य प्रकार के होते हैं तो कोई तकलीफ नहीं देते हैं, ये निकल जाता है ये वक्त। लेकिन जब ये जैसे ही ये लक्षण जो होते हैं वो तीव्र तरीके के होते जाते हैं, ये बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग होते हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ देह होते हैं। अब देखते हैं इसके लक्षण कैसे होते हैं। लक्षण दो तरीके के होते हैं, शारीरिक, मानसिक, और कुछ महिलाओं में तो, तो दोनों ही दिखाई देने पर दिखाई देते हैं। शारीरिक लक्षणों में देखते हैं पेट में हमेशा लोअर एब्डोमेन में फूला फूला सा लगना, दर्द का महसूस होना, भारीपन लगना, वही दर्द जो है वो थाइज में भी, अ, जाता है, वही दर्द में कमर में दर्द होने लगता है, पीठ में दर्द होने लगता है, दर्द कभी-कभी सिर में, सिर दर्द की वजह भी बन सकता है, पूरे शरीर में भारीपन महसूस होना, हमेशा थकान का महसूस होना, ब्रेस्ट में स्पेशली टेंडरनेस महसूस होना, सूजन का महसूस होना, भारीपन महसूस होना, थोड़ा भी अगर किसी का धक्का लगे तो बहुत ज़्यादा दर्द होना, फिजिकल एक्टिविटीज़ करते वक्त बहुत ज़्यादा टेंडरनेस ब्रेस्ट में फील करना, या इन जनरल भी बहुत ज़्यादा, अ, बॉडी जो होती है वो टेंडर हो जाती है, जो कि फिजिकल एक्सर्शन नहीं कर पाती है। ये हो गए इसके शारीरिक लक्षण। अब देखते हैं मानसिक लक्षण क्या होते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, है क्योंकि मानसिक लक्षण कभी-कभी खुद महिलाएं खुद समझ नहीं पाती है और आजू-बाजू के लोग भी समझ नहीं पाते हैं। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट पहला लक्षण है मूड स्विंग्स होना।
अब मूड स्विंग्स मतलब क्या है, बहुत आसान भाषा में इसमें समझने की कोशिश करते हैं हम। कभी-कभी कुछ महिलाएं इस फेज़ में जब होती है तो थोड़ी देर के लिए खुश होती है तो थोड़ी देर में गुस्सा हो जाती है, कभी बहुत उदास होती है तो एकदम से ठीक हो जाती है, कभी बेवजह ही चिड़चिड़ाहटपन करती है, कुछ भी कारण नहीं रहता है फिर भी चिड़चिड़ाहट सी होने लगती है, बेवजह उदास रहने लगती है, अभी उदास रहेगी तो थोड़ी देर में चहकने लगेगी। ये कुछ भी पैटर्न फिक्स नहीं रहता है, थोड़ी थोड़ी देर में ये चेंज होते रहता है, इसलिए इनको मूड स्विंग्स कहते हैं। अब यही जो लक्षण होते हैं जब ये सौम्य मात्रा में होते हैं तो इसे इन सिम्टम्स को, इन लक्षणों को हम लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करके या आपका आहार संतुलित लेके, थोड़ा योगा और मेडिटेशन का अभ्यास करके हम इसे मेंटेन कर सकते हैं। इससे वो महिलाएं आसानी से उभर बाहर आ सकती है। लेकिन जब यही लक्षण जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा तीव्र स्वरूप में आते हैं, बढ़ जाते हैं, इसकी तीव्रता बहुत ज़्यादा होती है, तो उस समय में इसे Pre-Menstrual Syndrome कहते हैं। और इस अवस्था में आपको मेडिकेशंस लेने की, अपने, अपने डॉक्टर से सलाह लेने की, परामर्श लेने की ज़रूरत होती है, ताकि इस अवस्था से जो है वो आप बाहर आ सकें। तीव्र स्वरूपों के सिम्टम से अगर आप डील नहीं कर पाए तो ये आपकी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ के ऊपर तो बुरा असर डालती ही डालती है, लेकिन आपके आजू-बाजू में जो आप लोग होते हैं ये उनकी भी परेशानी का कारण जो है वो बन सकती है। अगर आपको भी लगता है कि ऊपर दिए हुए मैंने अभी जितने भी सिम्टम्स बोले इसमें से आपको कुछ फील हो रहा है या ऐसी कुछ समस्या आपको लग रही है कि आपके साथ हो रही है, आपके आजू-बाजू की किसी की महिला के साथ हो रही है, तो नीचे स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं और हमारे साथ परामर्श जो है वो ले सकते हैं, एडवाइस जो है वो ले सकते हैं। या आपको सिर्फ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस की ज़रूरत है या मेडिकेशंस की ज़रूरत है, हम आपको ये परामर्श फ़ोन पे दे सकते हैं। अब देखते हैं इस विषय को गंभीरता से लेने की क्या ज़रूरत है, क्यों इसके ऊपर चर्चा होनी चाहिए। तो हमारी सोसाइटी में आज भी माहवारी पीरियड्स को लेकर इतनी खुलकर चर्चा नहीं होती है। कुछ बुज़ुर्ग महिलाएं आज भी कहती है कि आजकल की लड़कियों में सहन शक्ति नहीं है, वो सहन नहीं कर सकती है ज़्यादा, पेन टॉलरेंस कम है। तो ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ आज ही है, ये पहले भी था, लेकिन बस तब बोलती नहीं थी महिला है। आज के दिनों में लड़कियां बोलती है, महिलाएं बोलती है। ये हमारे समाज में होने वाला एक बहुत ही ज़्यादा सकारात्मक बदलाव हमें दिखने में आ रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। ऐसी बातों पे चर्चा होनी चाहिए, तभी जाके समस्याओं के समाधान जो है वो हमें मिलेंगे। अब दूसरी बात, पुरुष जो होते हैं वो समझ ही नहीं पाते हैं कि ये अचानक से जो महिलाओं में इतना बदलाव आता है कि क्यों इतने एक, एक वक्त में एक, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है तो एक वक्त में बहुत ज़्यादा शांत हो रही है, तो रो रहे हैं तो हंस रहे हैं, उन्हें कुछ क्लू नहीं लगता है। पर उनमें उसमें उनमें की भी गलती नहीं होती है और ना ही उन महिलाओं की गलती होती है। ये सब हार्मोन की वजह से, हार्मोन के बदलाव की वजह से होने वाले चेंजेस होते हैं। लेकिन अगर आप अगर जिन पुरुषों, पुरुष भी ये वीडियो देख रहे हैं तो उन्हें अब ये समझ में आ रहा होगा और कि ये तकलीफ़ें क्यों होती है, ये ऐसे इस समय में क्या करना चाहिए। तो आपका सपोर्ट एंड केयर उन महिलाओं को बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है। और अगर ये बात हस्बैंड एंड वाइफ के बीच की हो तो आपकी केयर, आपका सपोर्ट उस महिला के लिए बहुत ज़्यादा जो होता है वो पॉजिटिव वे में होगा। आपका रिलेशन जो है वो उसकी इस वजह से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनेगा। सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अब होम्योपैथी इसमें आपकी कैसे मदद कर सकती है, तो देखिए दोस्तों, कुछ महिलाओं को ना इन इस फेज़ की वजह से कभी-कभी एंजाइटी, डिप्रेशन और सुसाइडल थॉट्स तक आ सकते हैं। ये एक बहुत ही ज़्यादा चिंता का विषय है कि अगर किसी पेन की वजह से, किसी इस ऐसे चेंजेस की वजह से अगर किसी महिला को सुसाइडल थॉट्स आते हैं तो it's not a good thing. तो इस स्थिति में उन्हें परामर्श लेने की और दवाइयाँ लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। परामर्श से ज़्यादा दवाइयों की ज़रूरत होती है। तो होम्योपैथिक इसमें कैसे मदद कर सकती है? तो होम्योपैथी एक holistic साइंस है। इसमें रोगी का, उस इंसान का पूरा अभ्यास किया जाता है, शुरू से कर बिल्कुल क्या सिम्टम्स है, लक्षण क्या है, स्ट्रेस टेंशन कुछ है क्या, आपका स्वभाव कैसा है, बहुत ही सारी जानकारी जो होती है वो डिटेल में पूछी जाती है और एक कॉन्स्टिट्यूशनल सिमिलिमम मेडिसिन जो है वो आपके लिए निकाली जाती है और विशिष्ट मात्राओं में उन्हें आपको दी जाती है। और इसी सारी वजह से सिर्फ लक्षण ही कम नहीं होते हैं, तो अगर एंजाइटी, डिप्रेशन या सुसाइडल थॉट्स जैसे अगर विचार भी आते हैं तो वो भी धीरे-धीरे कम होते जाते हैं और रुग्ण के महिलाओं के सिर्फ सिम्टम ही नहीं ख़त्म होते, बल्कि वो आंतरिक रूप से अच्छा भी महसूस होने लगते, लगता है। और कुछ दिनों के बाद तो ये लक्षण पूरी तरीके से नष्ट हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं और उनके बाद के भी जो आने वाले पीरियड होते हैं वो एकदम नॉर्मल आते हैं। फिर कुछ दिन महीनों के बाद तो उन्हें लगता भी नहीं है कि कभी उनको ऐसे लक्षण पहले आए भी हुए होंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ये जानकारी अपने दोस्तों, फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर साझा कीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.